Hello everyone, I am Anurag sir and today I will explain you all class 6th English chapter number 12 Loki causes trouble. So let's start. Lesson 12 Loki causes trouble. देखिए ये स्टोरी लोकी के बारे में है जो थॉर का भाई है और थॉर और लोकी दोनों ओडिन के बेटे हैं। और इस स्टोरी में आप पढ़ेंगे कि लोकी बहुत बदमाशी करता है और फिर देखिए आगे स्टोरी में क्या होता है। So time to start the explanation of this chapter. One day Sif, Thor's wife, fell asleep to their palace in Thunder World. Loki, who was passing by, saw her and decided to do some mischief. He cut off Sif's golden hair and carried it away. देखिए, इन तीन लाइंस का मतलब है कि एक दिन की बात है, सिफ जो थॉर की वाइफ का नाम है, वो सो रही थी अपने महल में और तभी लोकी वहाँ से गुजर रहा था और उसने थॉर की वाइफ को सोते हुए देखा। तो उसने तय किया कि क्यों ना कुछ बदमाशी की जाए और उसने चुपके से थॉर की वाइफ के हेयर काट लिए और देखिए उसके हेयर सोने के थे, यानी कि गोल्डन हेयर थे, तो वो उन हेयर को काट के अपने साथ ले गया। When Sif woke up, she did not know who had done this to her. When she told Thor, he immediately guessed who was responsible for this cruel trick. He set off in a race to look for Loki. When Thor found Loki, he nearly killed him, but Loki promised that he would ask the dwarf to make a crown of golden hair for Sif. तो जब सिफ नींद से जागती है तो उसे पता चलता है कि उसके गोल्डन हेयर काट दिए गए हैं और उसे समझ में नहीं आता आखिर ये किसने किया। ये बात वो अपने हस्बैंड थॉर को बताती है। देखिए, जैसे मैंने अभी आपको बताया, थॉर लोकी का भाई है। तो जब वो थॉर को इस बारे में बताती है तो थॉर तुरंत समझ जाता है कि ये काम किसका है और वो आग बबूला हो जाता है और लोकी को ढूँढने निकल जाता है। और जैसे ही उसे लोकी मिलता है तो वो लोकी को करीब करीब मार ही डालता है, लेकिन तभी लोकी उससे वादा करता है कि वो उसकी जान बख्श दे तो वो बदले में ड्वार्फ से रिक्वेस्ट करेगा कि वो ऐसा ही एक गोल्डन हेयर का क्राउन बनाए, यानी कि ताज, सिर्फ के लिए, जिसे वो पहनेगी तो किसी को भी पता नहीं चलेगा। देखिए, ड्वार्फ यहाँ पर होते हैं बौने, और इन बौनों की खासियत ये होती है कि किसी भी तरह के जादुई चीज़ें ये बनाने में माहिर होते हैं। Loki lost no time but went far underground to the gloomy smithy of the dwarf. These dwarfs were known to be wonderful workers in gold and brass. Make me a crown of golden hair, said Loki, that will grow like any other hair, and I will give you whatever you want for your work.
देखिए इन लाइंस का मतलब है कि लोकी बिना समय गवाए जाता है ज़मीन के गहराई में एक ऐसी प्लेस पे जो कि पूरी तरह से बनी हुई है धातु से, और वहाँ पर रहते हैं ड्वार्फ यानी कि बौने। और जैसा मैंने अभी आपको बताया कि ये बौने बहुत ही माहिर हैं, बहुत ही शानदार वर्कर्स हैं, क्योंकि ये चीज़ें बना सकते हैं गोल्ड और ब्रास की, और वो भी ऐसी वैसी नहीं, जादुई। तो वो इनसे कहता है कि मेरे लिए एक गोल्डन हेयर का क्राउन बनाओ और उसकी खासियत ऐसी होनी चाहिए कि वो बिल्कुल इसी तरह से बढ़े जैसे किसी के बाल बढ़ते हैं। अगर तुम लोगों ने मेरा ये काम कर दिया तो तुम्हें इस काम के बदले जो भी कुछ चाहिए होगा वो मैं तुम्हें दूंगा। The busy little dwarfs were soon at their task. In very little time they had done all that Loki asked, and more too. In addition to the shining hair, they gave Loki a spear and an amazing ship. इस पैराग्राफ का मतलब है कि उन बिजी ड्वार्फ्स ने बहुत ही जल्दी इस काम को पूरा कर दिया और बहुत ही कम समय में उन्होंने लोकी को शाइनिंग हेयर के अलावा, यानी कि उन सोने के बाल के अलावा, साथ ही साथ एक जादुई भाला और एक अमेजिंग शिप भी दी। Loki went to the palace of gods with these treasures in his arms and began boasting of the wonderful things he had brought from the smithy. इस पैराग्राफ का मतलब है कि लोकी वापस अपने महल में गया और जो खजाने यानी कि जो चीज़ें वो अपने साथ लेकर के आया था वो सारे महल वालों को उसके बारे में बताने लगा। There is nobody like these dwarfs to work in metal, he said. The other dwarfs cannot compare with them. Loki कहने लगा कि मैं जिन ड्वार्फ से ये चीज़ें लेकर के आया हूँ वाकई में धातुओं के काम में उनकी कोई तुलना नहीं कर सकता। Now it so happened that the dwarf Brokkr was standing by and he heard Loki's boasting. His brother Sindri was such an excellent workman that most of the dwarfs thought him the best in the world. It made Brokkr so angry to hear Loki's boasting, he said, My brother Sindri can make more wonderful things of the gold and iron and brass than those dwarfs can even think of. अभी उसी महल का जो ड्वार्फ था, उसी महल में रहने वाला बौना जिसका नाम था ब्रोकर, वो लोकी की बात को सुनकर खड़ा हो गया और वो कहने लगा कि उसका भाई जिसका नाम है सिंदरी वो सबसे काबिल और सबसे बेहतर वर्कमैन है और बाकी के बौनों का यानी ड्वार्फ्स का भी ऐसा मानना है। तो लोकी की इस बात को सुनकर ब्रोकर को बहुत ज़्यादा गुस्सा आया और वो लोकी से कहने लगा कि मेरा भाई इनसे जिन ड्वार्फ से आप ये सारी चीज़ें बनवा करके लाए हो तो मेरा भाई इनसे भी बेहतर चीज़ें आपको बना करके दे सकता है। और जो ड्वार्फ से आपने बनवाई हैं चीज़ें, वो जो मेरा भाई बनाएगा उसकी कंपैरिजन में वो कुछ भी नहीं है। मेरा भाई आपको उससे भी बेहतर चीज़ें बना के दे सकता है और वो ड्वार्फ ऐसा सोच भी नहीं सकते। Loki laughed loud and long. Go to your wonderful brother, he said, and tell him if he can make three such precious things as the spear, the ship and the golden hair, he shall have my head for his trouble. Loki बहुत ज़ोर ज़ोर से और काफ़ी लंबी हंसी हंसने लगता है और फिर कहता है कि जाओ और अपने भाई से कहो कि अगर वो इन चीज़ों की तुलना में इससे भी बेहतर तीन चीज़ें बना करके दे सकता है तो मैं बदले में अपना सर तुम्हें दे दूँगा। Brokkr went straight to Sindri and told him of the wager he had made with Loki. Soon Sindri was hard at work in his smithy. तो ब्रोकर सीधा अपने भाई सिंदरी के पास जाता है और अपनी शर्त के बारे में लोकी से जो उसने लगाई है अपने भाई को बताता है। और सिंदरी अपने भाई की बात सुनकर बहुत ही जल्दी कड़ी मेहनत में लग जाता है अपने स्मिथी में। स्मिथी मतलब वही अपने ऐसे पैलेस में ज़मीन के नीचे जहाँ पर गोल्ड, आयरन और ब्रास का काम किया जाता है और जादुई चीज़ें बनाई जाती हैं। When all was ready, Sindri took the bellows, put it into the furnace with some gold and went out of the smithy after telling Brokkr to blow the bellows until his return. Brokkr kept working steadily, although a gadfly flew in and stung him so hard. देखिए, बेलो का मतलब होता है एक ऐसा डिवाइस जो आग को हवा देने के काम आता है, जिससे आग और भी ज़्यादा बढ़े। और गैट फ्लाई का मतलब होता है एक तरह की मक्खी या फिर किसी तरह का फ्लाई जो काउ या हॉर्सेस को काटता है उनका खून चूसने के लिए, जिससे इंसानों का ब्लड सक करते हैं मॉस्किटोज़ यानी कि मच्छर। तभी सारा काम तैयार हो जाता है और बस फर्नेस के पास बेलो को रखना रहता है। तो सिंदरी उसी बेलो को यानी उसी डिवाइस को फर्नेस के पास रख देता है कुछ गोल्ड के साथ उसमें डालकर, और ब्रोकर से कहता है कि मैं किसी काम से भी बाहर जा रहा हूँ तो मेरे आने तक तुमको इस बेलो से इस फर्नेस में हवा देते रहनी है। तो ब्रोकर अपने काम में तब तक के लिए लग जाता है और तभी अचानक से एक गैट फ्लाई आकर के उसे बहुत ही बुरी तरह से काट लेता है। He could hardly bear the pain. After a while Sindri came back and took a wonderful bow and a shining ring out of the furnace. In lines का मतलब है कि उस गैट फ्लाई ने ब्रोकर को काट लिया था और उसके थोड़ी देर बाद क्या होता है, उसे बहुत ज़्यादा पेन होता है और वो सहन नहीं कर पा रहा था। फिर तभी कुछ क्षण बाद सिंदरी आता है वापस और वो उस फर्नेस से एक जादुई यानी कि एक शानदार बोर निकालता है। देखिए बोर का मतलब होता है एक जंगली सुअर। देखिए यहाँ पर ये सोने का बना हुआ है और इसकी खासियत है कि ये हवा में उड़ सकता है और बहुत रफ्तार से भाग सकता है। और एक शाइनिंग रिंग, एक चमकती हुई अंगूठी। Then Sindri put iron into the fire and telling Brokkr to blow without ceasing went out again. As soon as he had left, the gadfly flew in and settling between Brokkr's eyes, stung him so sharply that drops of blood ran down into his eyes. The pain was so bad that at last he raised his hand quickly to brush the fly away. That very instant, Sindri returned. इस पैराग्राफ का मतलब है कि सिंदरी फिर आयरन को यानी लोहे को फायर में रख देता है और ब्रोकर से कहता है कि बिना रुके तुम्हें इसे ब्लो करते रहना है, यानी फर्नेस जलते रहना चाहिए, उसकी आग कम नहीं होनी चाहिए जब तक मैं वापस आता हूँ। इतने में ये फिर से जब वापस जाता है सिंदरी अपने काम पे, तो वो गेट फ्लाई वापस आता है और इस बार ब्रोकर को उसकी आइज़ पे काट लेता है और उसकी आइज़ से ब्लड निकलने लगता है। देखिए ब्रोकर अभी उसे भगा नहीं सकता क्योंकि सिंदरी का ऑर्डर था कि फर्नेस उसे कंटिन्यूस जलाते रहना है। दर्द अब उससे बर्दाश्त नहीं हो रहा था, इसी वजह से उसने जल्दी ही अपना हाथ उस फ्लाई को उड़ा के भगाने के लिए हटा लिया और तभी अचानक सिंदरी वापस आ जाता है। You have almost spoiled it, he said as he took a wonderful hammer out of the glowing furnace. See how short you have made the handle, but you can't lengthen it now. So carry the gifts to the gods and bring me Loki's head. Sindri अपने भाई ब्रोकर से कहता है कि तुमने तो इसे पूरी तरह ख़राब ही कर दिया था, अभी ज़रा देखो तुमने क्या किया है, इसका हैंडल कितना छोटा बना है, तुम्हें अपने काम पर ध्यान देना चाहिए था। अब हम इसके हैंडल को बड़ा तो कर नहीं सकते क्योंकि अब ये बन चुका है, तो अब एक काम करो, ये सारे तोहफे गॉड्स के पास लेके जाओ और बदले में मुझे लोकी का हेड लेके आओ। Brokkr started off with the golden boar, the shining ring and the terrible hammer. When he entered the palace of the gods, he saw that the gods were waiting. Taking their seat on their shining thrones, they chose Odin, Thor, and Freyja to judge between Loki and Brokkr. अभी ब्रोकर गोल्डन बोर यानी वही सोने का जंगली सुअर, चमकने वाली अंगूठी और ख़तरनाक हथौड़ा अपने साथ लेके जाता है। और जब वो महल जाता है तो वहाँ पर वो देखता है कि जितने भी सारे गॉड्स हैं यानी भगवान, वो सभी इंतज़ार कर रहे थे। तो सभी गॉड्स अपने अपने सीट पर जाके बैठ जाते हैं। देखिए इनकी जो राजगद्दी है यानी इन सभी भगवानों की सीट वो काफ़ी चमकदार है। तो ये सभी गॉड्स चुनाव करते हैं ओडिन का, जो थॉर और लोकी के पिता हैं, थॉर का और फ्रेजा का जज करने के लिए लोकी और ब्रोकर के बीच में।
Then Loki brought out a spear which never misses its mark and gave it to Odin. He gave the golden hair to Thor, who placed it on Sif's head. Straight away it began to grow like any other hair. To Fraser, he gave a marvelous ship which always found a breeze to drive it wherever its master would go and which could be folded up and carried in one's pocket. Then Loki laughed scornfully. देखिए स्कॉर्नफुली का मतलब होती है कि इस तरह की हंसी हंसना जिससे दूसरे को बुरा लगे। तो इस पैराग्राफ का मतलब है लोकी सबसे पहले भाला लेके आता है और वो देता है ओडिन को। इस भाले की खासियत यह है कि ये जादुई है और ये कभी भी अपने निशाने को मिस नहीं करता। और फिर गोल्डन हेयर देता है थॉर को, तो थॉर अपनी वाइफ को पहना देता है उसके हेड पे और तभी वो गोल्डन हेयर उसके हेयर पे एज it is उगाते हैं। और फ्रेजा को वो देता है शिप, एक जादुई शिप जिसकी खासियत है कि वो हवा में ड्राइव करती है और इसका मालिक इसे फोल्ड करके छोटे साइज़ में अपनी पॉकेट में रख सकता है। और तभी लोकी हंसने लगता है ब्रोकर के ऊपर। Bring out the trinkets which that wonderful brother of yours has made, he said. Brokkr came forward and stood before the gods with his treasures. देखिए इन दो लाइंस का मतलब है कि लोकी बहुत ही अकड़ के ब्रोकर से कहता है कि अब तुम अपनी वो सारी चीज़ें दिखाओ जो तुम्हारे भाई ने बनाया है। और तभी ब्रोकर सभी गॉड्स के सामने खड़ा होता है और अपने ख़जाने यानी अपनी बनाए हुए चीज़ों को जो उसके भाई के द्वारा बनाई गई हैं दिखाता है सभी भगवानों को। This ring, he said, handing it to Odin, on every ninth night will create eight other rings as pure and heavy as itself. This boar, he said, giving it to Freya, will run more quickly in the air and on the sea by night or by day than the swiftest horse. No night will be so dark, no world so gloomy that the shining of. देखिए इस पैराग्राफ का मतलब है कि सबसे पहले ब्रोकर वो जादुई अंगूठी देता है ओडिन को और कहता है कि हर नौवीं रात को ये और ऐसी ही आठ अंगूठियाँ बना देगा जादुई, और वो बिल्कुल शुद्ध होंगी इन्हीं रिंग्स की तरह, यानी कि आपको ख़जाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, आपको हर नौवीं रात को इसी तरह की आठ अंगूठियाँ अपने आप मिलती जाएंगी और वो इतनी ही शुद्ध और हैवी रहेंगी जितनी ये अंगूठी है। This bore, देखिए इस जंगली सुअर की खासियत ये है कि ये भी, अ, जो लोकी लेकर के आया है शिप उसी की तरह हवा में उड़ता है, लेकिन इसकी तुलना अगर की जाए तो ये बहुत ज़्यादा तेज़ हवा में उड़ेगा और समुद्र में भागेगा और कुछ ही पल में आपको अपनी मनचाही जगह पर पहुंचा देगा।
These bristles shall not make it as bright as day. And this hammer, he said, placing it in Thor's hands, shall never fail no matter how big nor how hard that which it smites may be, and no matter how far it is thrown, it will always return to your hand. You may make it so small that it can be hidden in your bosom, and its only fault is the shortness of its handle. फिर इसके बाद ब्रोकर हथौड़े को निकालकर थॉर के हाथ में थमाकर कहता है कि यह हथौड़ा मेरे लिए सबसे कीमती है जो मैं अब आपको दे रहा हूँ, क्योंकि ये कभी फेल नहीं होगा जिस पर भी आप इसे थ्रो करेंगे यानी फेंक करके मारेंगे। कोई फ़र्क नहीं पड़ता कि कोई बड़ी चीज़ है या छोटी, ये कभी भी अपने निशाने को बिना साधे वापस नहीं आएगा। और हाँ, आप इसे कितने भी दूर क्यों ना फेंकिए, ये वापस उड़कर आपके हाथों में आएगा। और साथ ही साथ में आप इसे अपनी मर्ज़ी से जादू से जितना चाहे उतना छोटा बना लीजिए, ताकि आप इसे अपने साथ कहीं भी कैरी करके ले सकते हैं, आपके पॉकेट में भी। बस एक छोटा सा फॉल्ट है, इसका हैंडल थोड़ा सा छोटा है। Thor swung it round his head and lightning flashed through palace and deep peals of thunder rolled through the sky. The gods gathered around and passed the hammer from one to other, saying that it would be their greatest protection against their enemies. They declared that Brokkr had won the wager. तो थॉर उस हथौड़े को उठा करके जब हवा में लहराता है तो चारों तरफ बिजली कड़कने लगती है आसमान में, और तभी सारे गॉड चारों तरफ इकट्ठा हो जाते हैं और उस हैमर को एक दूसरे को पकड़ाते हुए कहते हैं कि ये, अ, दुश्मनों से हमारी रक्षा करने के लिए सबसे बड़ा हथियार बनेगा। और फिर वो सभी गॉड मिलकर के उस ब्रोकर को जीता घोषित कर देते हैं। Now Brokkr was delighted to have beaten the boastful Loki, but how was he to claim his prize? Brokkr, Brokkr thought a moment. I will take Loki's head, he said finally. तो इस पैराग्राफ का मतलब है कि ब्रोकर बहुत ज़्यादा खुश हो जाता है क्योंकि उसने घमंडी लोकी का घमंड चकनाचूर कर दिया। लेकिन अब ये समय था अपने प्राइस को मांगने का, तो कुछ ही मोमेंट यानी कुछ क्षण के लिए वो सोचता है और फिर वो सभी से कहता है कि मुझे लोकी का सर चाहिए। Well then take it, shouted Loki. You may cut off my head, but you have no right to touch my neck. That was true, and of course the head could not be taken off without touching the neck, so Brokkr had to give up and return to his brother. तो तभी लोकी चिल्ला करके कहता है कि ठीक है, मुझे मंजूर है, तुम मेरा हेड ले सकते हो काट कर, लेकिन मैं तुम्हें बता दूं कि तुम मेरी गर्दन को नहीं छुओगे।
हाँ, याद रखो, अगर तुमने मेरी गर्दन को छुआ तो फिर तुम्हें सज़ा मिलेगी, बाकी तुम्हें हेड काटने की परमिशन है। अब जाहिर सी बात है कि जब तक गर्दन नहीं काटी जाएगी तो हेड कैसे काट दिया जाएगा। तो यहाँ ब्रोकर को समझ में नहीं आया और इस वजह से उसे निराश होकर वापस अपने भाई सिंद्री के पास लौटना पड़ जाता है। Now the gods were grateful to Loki. Though he had played some tricks and caused trouble, he had made up for it by bringing them many wonderful gifts, including the most amazing gift of all, Thor's mighty hammer. Thor's hammer was amazing and it could bring peace to the world. तो सभी देवता लोकी का धन्यवाद करने लगते हैं, भले ही उसने इतनी ट्रिक्स खेल करके इतनी प्रॉब्लम क्रिएट की और इतनी मुसीबतें सभी के लिए उसने यहाँ पर बनाई, लेकिन तब भी आखिरी में वो इतने सारे वंडरफुल गिफ्ट्स यानी कि शानदार तोहफे ले आया, जिनमें सबसे ज़्यादा अमेजिंग था थॉर का माइटी हैमर यानी कि बलशाली हथौड़ा। और यह हथौड़ा उनके महल की दुश्मनों से रक्षा करेगा जो कि जादुई था, और दुनिया में शांति कायम करेगा। So this was the complete explanation of this chapter. We will meet in the next video with new chapter. Till now, take care, good day.